Welcome to ShuklaStudyPoint। आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे हिंदी भाषा यानी हिंदी लैंग्वेज न्यू पैटर्न सामान्य परिचय के बारे में। सामान्य परिचय मतलब यह होता है कि हिंदी भाषा के सामान्य परिचय के बारे में आज की वीडियो के अंतर्गत चर्चा करने वाले हैं। जितने भी लोग हमको देख रहे हैं फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि आज की वीडियो के अंतर्गत आज आप हिंदी भाषा के बारे में जानने वाले हैं। लगातार आपके कमेंट सेक्शन में कमेंट करने के बाद उसके बाद में व्हाट्सएप पर लगातार एसएमएस, हर एक जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपके लगातार एसएमएस आ रहे थे इसको लेकर के कि सर इससे संबंधित कोई भी वीडियो आप बना दीजिए बना दीजिए, तो उसको लेकर के मैं आपके सामने हाजिर हूँ। मॉडल पेपर 2021 के बारे में चर्चा करेंगे। most important questions होंगे इसमें, ऐसे पढ़ो कि मज़ा आ जाए एकदम से, उसके बाद तो आपको मज़ा आएगा वीडियो के अंतर्गत, सेशन के अंतर्गत। फटाफट से वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ेंगे तो पढ़ने में और पढ़ाने में, पठन पाठन इत्यादि में बहुत ही आनंद आएगा। फटाफट से वीडियो को शेयर कर दीजिए और वीडियो को लाइक करके अपने एक्सप्रेशन को बता सकते हैं हमको। ओके, चले बीए द्वितीय वर्ष एवं तृतीय वर्ष के लिए लेक्चर महत्वपूर्ण है। बहुत अधिकतर विश्वविद्यालय में बीए द्वितीय वर्ष में हिंदी भाषा को के बहुत छात्र छात्राएँ हैं, उनके लिए भी यह इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ बीए द्वितीय वर्ष में भी हिंदी भाषा एवं साहित्य का इतिहास एक जो है पेपर दो का नाम है, तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो पेपर b.a 2nd year और b.a 3rd year दोनों के लिए यह लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण है और रामबाण का कार्य करेगा। ठीक, तो फटाफट से आप लोग एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। चलिए हम शुरू करते हैं आज का वीडियो लेक्चर। बहुत ही महत्वपूर्ण यह वीडियो होगा आपके परीक्षा के दृष्टि से और बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह चीज़ें। ओके, चलें सारी बातों को आपको बताने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पर आपके सामने दिखाई पड़ रहे होंगे सारे मुद्दे। सबसे पहले यहाँ पर आपको पता होना चाहिए कि आखिरकार हिंदी भाषा के अंतर्गत क्या-क्या चीज़ें होती हैं। जब भी आप हिंदी भाषा को पढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, हिंदी भाषा को लेकर के हमने चैप्टर वन से संबंधित वीडियो आपके सामने प्रस्तुत कर दी है कि भाषा क्या होती है, उसको हमने आपके सामने बता दिया है। इसके अंतर्गत बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हमको बनाने का प्रयास करूँगा और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको बताऊँगा। वहीं आपको जो है एक प्रकार से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो भी पूछे जाने होंगे इससे उसको भी बताने का प्रयास करूँगा। हमने भाषा के चैप्टर्स में आपको बताया होगा कि भाषा सामाजिक वस्तु होती है, भाषा का प्रवाह अविच्छिन्न होता है, भाषा सर्वव्यापक होती है, भाषा संप्रेषण का मौखिक साधन भी होती है। और भी हमने बातें बताई होंगी कि भाषा जो होती है अर्जित वस्तु होती है। हमने और भी भाषा के बारे में आपको बताया होगा कि भाषा जो होती है व्यवहार के द्वारा क्या की जाती है, अर्जित की जाती है या अपनाई जाती है। हमने और आपकी बताया आपको बताया होगा कि भाषा सहज होती है और भाषा नैसर्गिक क्रिया होती है एक प्रकार से। हमने बताया होगा भाषा सामाजिक दृष्टि से स्तरित होती है। हमने बताया होगा कि भाषा परिवर्तित होती रहती है हमेशा, यानी कि भाषा परिवर्तनशील होती है। हमने आपको यह भी बताया होगा कि भाषा स्थिरीकरण और मानवीकरण से प्रभावित होती है। हमने आपको यह भी बताया होगा कि भाषा पहले उच्चरित रूप से परिवर्तित होती है। हमने आपको यह भी बताया होगा कि प्रत्येक भाषा का ढांचा स्वतंत्र होता है और हमने आपको यह भी बताया होगा कि भाषा भौगोलिक रूप से स्थानीयकृत होती है। भाषा क्या होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण पहलू होती है। भाषा आपके अंतरात्मा की बातों को किसी दूसरे व्यक्ति तक पहुंचाने का एक माध्यम होती है, एक एक प्रकार से आधारशिला का कार्य करती है भाषा। तो भाषा के माध्यम से हम अपने विचारों को, अपने आत्मिक विचारों को, अपने जो है मनोभावों को किसी या आत्मिक भावों को किसी दूसरे प्राणी तक, किसी दूसरे व्यक्ति तक, किसी दूसरे जो है व्यक्ति तक या किसी दूसरे मनुष्य तक हम पहुंचाने का प्रयास करते हैं, किसी दूसरे पशु वगैरह तक पहुंचाने का प्रयास करते हैं। वैसे भाषा से आप पशुओं को नहीं प्रभावित कर सकते, लेकिन गाँव वगैरह में देखेंगे तो जो चरवाहे होते हैं अपनी भाषा से, या जो बैल जोतने वाला जो है किसान होता है वह भी अपनी भाषा से यानी हिंदी में डांटता है, वाह तकत, इस प्रकार से तमाम सारी बातों का प्रयोग करता है, तो वह भी एक प्रकार से भाषा है। और भाषा की संप्रेषणशीलता के कारण से वह क्या करता है, बैल को जब कहता है कि तमाम सारे की डांटता है उसको, तो बैल मुड़ जाता है इधर, या फिर इधर जाना होता है तो उधर, तमाम प्रकार की चीज़ें होती, बैल भी और जो है भैंस गाय भी भाषा को समझती है, उनकी अपनी एक बोलियाँ होती हैं। तो जानवरों की जो बोलती है वो उनको बोलियाँ कहते हैं, और भाषा किसको कहते हैं, जो कि वैज्ञानिक क्रमबद्धता पर आधारित होती है। हालांकि ये सारी बातें आपकी व्यवहारिक नॉलेज के बारे में थी, जिस जिस जो कि हमने आपको बता दिया। चले तो अगर वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो ये सारी बातें तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपसे पूछेगा कि भाषा कैसी वस्तु है, तो भाषा सामाजिक वस्तु है। भाषा का प्रवाह कैसा होता है, अविच्छिन्न होता है, ठीक, ध्यान रखेंगे। तो भाषा विज्ञान से पहले आपको भाषा वाली वीडियो जरूर देखनी चाहिए, उसको आप लोग देख लीजिएगा। वहीं आपको बता दें हिंदी भाषा के बारे में, तो हिंदी भाषा क्या है, हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास को लेकर के तमाम सारी बातें कही जाती है। हिंदी भाषा के विकास की बात की जाए तो आदिकाल में लगभग आदिकाल जो चला एक हज़ार ईस्वी से लेकर के पंद्रह सौ ईस्वी तक, मध्यकाल आपका पंद्रह सौ ईस्वी से लेकर के अठारह सौ ईस्वी तक, आधुनिक काल में देखें तो अठारह सौ ईस्वी से लेकर के अब तक के समय काल को हम तीन प्रकार से तीन कालखंड में हम भाषा विज्ञान को बांटते हैं और इस प्रकार से भाषा के बारे में पढ़ते हैं। आदिकाल में अगर बात की जाए तो हिंदी में मुख्य रूप से तीन प्रकार की भाषाओं का बोलबाला था और इसीलिए इसमें जो है कौन कौन सी, अपभ्रंश हो गया, पिंगल हो गया तथा डिंगल। अपभ्रंश भाषा में सिद्धों, नाथों और जैनियों के धार्मिक ग्रंथ उपलब्ध होते थे। रासो ग्रंथों की रचना डिंगल भाषा में हुई है। छंद जो छंद शास्त्र है उसमें निबंध जो रचनाओं को लिखा गया वह पिंगल भाषा में लिखा गया है। इस प्रकार से यहाँ पर तमाम सारे कवि हुए हैं आपके, जैसे गोरखनाथ, नरपत नाल, चंद बरदाई, जगनी, कबीर, विद्यापति, अमीर खुसरो, ख्वाजा जो है एक प्रकार से ख्वाजा नवाजुद्दीन, उसके बाद में आपका जो है और तमाम प्रकार के कवि हुए हैं इस काल के एक प्रकार से। तो वो सारी चीज़ें हैं। तो इसमें तीन प्रकार की भाषा होती थी। धीरे धीरे भाषा में परिवर्तन होता गया। मध्यकाल आया। मध्यकाल में आप देखेंगे अवधी और ब्रज भाषा का युग रहा है। इसमें आप देखेंगे हिंदी भाषा का यह युग कैसा रहा है, अशांति का युग रहा है। ऐसे में मेरे प्यारे दोस्तों मुगल शासकों के हाथ में ये सारी बागडोर थी। उनकी विलासिता के कारण से नैतिक पतन हो रहा था, जिसका प्रभाव दूसरे समूचे समाज पर भी पड़ रहा था। ऐसे में हिंदुओं पर बराबर अत्याचार किए जा रहे थे। यहाँ की जो हिंदू की धार्मिक भावनाएं थी उन पर भी एक प्रकार से कुठाराघात किया जा रहा था। इतने में तमाम सारे लोगों की जनमानस के अंतर्गत एक विचार आया, उसके विचार के तमाम प्रकार से भक्ति आंदोलन चला। इसमें तुलसी, जायसी, मीरा, केशव, कबीर इत्यादि और जो है एक प्रकार से नानक, बिहारी, रहीम, गिरधर, चाणक्य सॉरी चरणदास, प्राणदास, चंदनदास, इस प्रकार के तमाम सारे कवि आए जिन्होंने भाषा को समृद्ध बनाया। और यहाँ पर मुख्य रूप से अवधी और ब्रज भाषा का बोलबाला रहा। उसके बाद में आधुनिक काल आते आते आपकी आधुनिक भाषा में खड़ी बोली का विकास होना प्रारंभ हो गया। इस प्रकार से हिंदी का विकास यात्रा इस प्रकार से रहा। सबसे पहले बात की जाए हिंदी के विकास यात्रा में तो आप देखते होंगे जब हिंदी नहीं बनी थी उससे पहले भाषा जो है, भाषा में सबसे पहले कौन सी भाषा थी? प्राचीन भाषा संस्कृत भाषा थी। और संस्कृत भाषा जो थी मेरे प्यारे दोस्तों, उसके बारे में कहा था कि भाषा मुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्या ही मधुरम काव्यम तस्मादपि सुभाषितम। अर्थात भाषाओं में मुख्य मधुर एवं देववाणी कही जाने वाली संस्कृत भाषा जो है वह उसके जो छंद हैं वह भी वर्णित अच्छे हैं और उसमें जो अक्षर दिए हुए हैं वह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो ऐसे में आपको समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि संस्कृत भाषा से हिंदी कैसे बनी। तो सबसे पहले संस्कृत भाषा आई, संस्कृत भाषा के बाद में किससे क्या बनी, कौन सी भाषा जो है पाली भाषा बनी, पाली से बनी प्रकृत और प्रकृत से बनी आपकी अपभ्रंश, अपभ्रंश से बनी अवहट्ट और अवहट्ट से बनी आपकी हिंदी आपके सामने जो दिखाई पड़ती है। यानी और हिंदी क्या है, हिंदी तमाम सारी बोलियों का समूह है और उसी बोलियों के बारे में आज की वीडियो के अंतर्गत हम आपको बताने वाले हैं। आखिरकार यहाँ से बहुत मात्रा में आपके प्रश्न पूछे जाएंगे, तो यह वीडियो अंत तक देखने का प्रयास करें। अगर इतनी बातें समझ में आई तो फटाफट से वीडियो को लाइक करेंगे। संस्कृत के बिगड़े स्वरूप को हम पाली कहते हैं, पाली के बिगड़े स्वरूप को हम क्या कहते हैं, प्राकृत कहते हैं, प्राकृत के बिगड़े स्वरूप को हम क्या कहते हैं, अपभ्रंश कहते हैं, अपभ्रंश के बिगड़े स्वरूप को हम अवहट्ट कहते हैं और अवहट्ट के बिगड़े स्वरूप को हम हिंदी कहते हैं। ध्यान रखेंगे। और हिंदी भाषा क्या है, बोलियों का समूह है, विभिन्न बोलियों को मिलकर के हिंदी भाषा बनती है। आइए बात करते हैं आखिरकार कौन कौन सी बोलियों को मिलने से हिंदी भाषा का विकास हुआ और हिंदी भाषा हमारे सामने आई। सबसे पहले आप सभी लोग देखने का प्रयास करेंगे यहाँ पर हिंदी भाषा के बारे में। सबसे पहले आपको बता दूं, हिंदी भाषा के विकास में सबसे पहले हिंदी भाषा की पांच बोलियां मुख्य अपने प्रकार से हैं। पांच बोलियां जो है सबसे महत्वपूर्ण है। पहली बोली पश्चिमी हिंदी, पहली जो है बोली कौन सी है, पश्चिमी हिंदी। दूसरी पूर्वी हिंदी, तीसरी बिहारी हिंदी, चौथी आपकी है राजस्थानी हिंदी और पांचवी है क्या, पहाड़ी हिंदी। तो राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी, बिहारी हिंदी, पूर्वी हिंदी, पश्चिमी हिंदी। फिर से बोलिए, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी, राजस्थानी हिंदी और पहाड़ी हिंदी। क्या हमने क्या बताया, पश्चिमी हिंदी, दूसरा क्या बताया पूर्वी हिंदी, तीसरा क्या बताया बिहारी हिंदी, चौथा क्या बताया हमने राजस्थानी हिंदी, पांचवा बताया पहाड़ी हिंदी। इन पांच प्रकार की हिंदियों को मिलाकर के हिंदी जो है बनती है और इसमें इन हिंदियों में तमाम सारी बोलियां होती हैं, उन बोलियों के बारे में आपको बताने का प्रयास करता हूँ। अवधी सबसे पहले आपके सामने यहाँ पर, सॉरी अवधी बोल रहा हूँ, यहाँ पर सबसे पहले आपके सामने पश्चिमी हिंदी के बारे में आपको बता दूँ। पश्चिमी हिंदी में कौन कौन सी बोलियाँ आपके सामने आती हैं। पश्चिमी हिंदी में बोलियों की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बांग्ला, यहाँ पर आप देख सकते हैं बंगला भाषा हो गई, खड़ी बोली हो गई, कन्नौजी हो गई और यहीं पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्रज भाषा और बुंदेली, ये सब पश्चिमी हिंदी, ब्रज भाषा, बुंदेली, कन्नौजी और खड़ी बोली और इसी प्रकार से आप देख सकते हैं बंगला। तो ये सारी भाषाएं जो हैं, ये सारी बोलियां जो है खड़ी बोली, कन्नौजी और बंगला, ये सारी बोलियां कहाँ की हैं? ये सारी बोलियां मेरे प्यारे दोस्तों आपकी कहाँ की हैं? यह पश्चिमी हिंदी की बोलियाँ हैं। कहाँ की हैं? यह पश्चिमी हिंदी की बोलियां हैं। ओके, ध्यान से सारी बातों को समझ रहे हैं ना आप सभी लोग। तो पश्चिमी हिंदी की ये सारी बोलियां हैं। आगे आपको बता दूं पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन कौन सी बोलियां आती हैं। आपसे ऑब्जेक्टिव में प्रश्न पूछेगा हिंदी भाषा कितनी बोलियों का, हिंदी हिंदी को कितने प्रकार से बांटा गया है, हिंदी कितने प्रकार की है। तो हिंदी में पांच प्रकार की हिंदी है, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी, राजस्थानी हिंदी, पहाड़ी हिंदी। आपसे पूछेगा पश्चिमी हिंदी में कौन सी बोली शामिल नहीं है, तो आपको ऑप्शन देगा खड़ी बोली, बांग्ला, कन्नौजी और ऑप्शन डी में देगा अवधी। तो क्या करेक्ट आंसर होगा? अवधी, यानी अवधी जो है वह पूर्वी हिंदी है, ना कि पश्चिमी हिंदी है। ठीक, ध्यान रखेंगे बातें। तो ऐसे आपसे ऑब्जेक्टिव वालों एग्जाम से पूछेगा तो आप बड़े आसानी से कर लीजिएगा। इस टॉपिक को समझने के बाद में आपको शायद ही बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी, यह बात आपको पता है। ठीक, पूर्वी हिंदी के अंतर्गत कौन कौन सी बोलियाँ आती हैं इसको थोड़ा समझते हैं। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आप देखेंगे अवधी, यानी जो बारह जिलों में बोली जाती है अवधी, लगभग फैज़ाबाद, गोंडा, बहराइच, बाराबंकी, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, रायबरेली, उन्नाव, लखनऊ, सीतापुर, लखीमपुर खीरी, हरदोई, बलरामपुर, लगभग इसको बोले जाने की संख्या जो है पाँच दशमलव पाँच करोड़ से अधिक है। तो आपसे एग्जाम से प्रश्न पूछेगा कि अवधी जो बोली है, यानी जो अवधी बोली है मेरे प्यारे दोस्त, आप थर्ड ईयर में देखे होंगे एक आधुनिक अवधी काव्य, यानी अवधी काव्य ही पढ़ते हैं आप पेपर वन के अंतर्गत, तो वही आप समझ लीजिए इसको। तो अवधी का लगभग बारह जिलों में बोली जाती है और इसकी बोलने जाने की संख्या कितनी है, पाँच दशमलव पाँच करोड़। आपसे जो ऑब्जेक्टिव वाले पूछेगा कि अवधी बोली कितने लोगों के द्वारा बोली जाती है लगभग, तो पाँच दशमलव पाँच करोड़ लोगों के द्वारा बोली जाती है। कितने जिलों में? बारह जिलों में बोली जाती है। कौन कौन क्षेत्र इसके अंतर्गत? फैजाबाद में कौन सी बोली बोली जाती है? अवधी। गोंडा में कौन सी? अवधी। अब मैं कहाँ से हूँ? गोंडा से ही हूँ, तो गोंडा में अवधी बोली जाती है। अवधी से बाकायदा परिचित हूँ कि अवधी, तो इसे मैं आपको अवधी में अगर आपको समझाना हो तो अवधी में क्या बोलते हैं, का करत हो, हो कहाँ जात हो, इस प्रकार से अवधी में बोला जाता है। ठीक, ध्यान रखेंगे। तो अवधी हो गई आपकी। उसके बाद में पूर्वी हिंदी के अंतर्गत बघेली या दूसरी भाषा आपके सामने दूसरी बोली है बघेली। बघेली की बोली जाने की संख्या लगभग सत्तर लाख से अधिक है और यह मिर्जापुर में बोली जाती है, जबलपुर में, फतेहपुर में, बांदा, हमीरपुर, इस सभी में यह भाषा बघेली बोली जाती है। वहीं आपकी इससे बात की जाए छत्तीसगढ़ी, छत्तीसगढ़ी जो भाषा है यह कहाँ पर, इसको हम किस नाम से, लरिया या खल, जो है खलताही के नाम से भी जानते हैं। तो आपसे एग्जाम से पूछे लरिया भाषा, लरिया बोली या खलताही बोली किसको कहते हैं हम, छत्तीसगढ़ी हिंदी, जो कि जो है पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है। तो ये सारी बातें आपके समझ में आ गई। आगे थोड़ा आपको बताते हैं बिहारी हिंदी। बिहारी हिंदी में किस कितनी बोलियां हैं बिहारी हिंदी के अंतर्गत? तो बिहारी हिंदी के अंतर्गत तीन प्रकार की बोली आपके सामने आते हैं, मैथिली, मगही और भोजपुरी। क्या? मैथिली, मगही और भोजपुरी। मैथिली, मगही और भोजपुरी, ध्यान रखेंगे, मैथिली, मगही और भोजपुरी, ये तीन भाषा भोजपुरी से आप लोग परिचित ही होंगे, मूवीज़ वगैरह देखते होंगे, पवन सिंह, निरहुआ, खेसारी लाल, ये सब वहीं से हैं। ठीक, ध्यान रखें भोजपुरी में जो मूवीज़ बनाते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है जो है अगला प्रश्न हमने प्रश्न क्या, राजस्थानी हिंदी। राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत कौन कौन सी बोलियाँ आती हैं आपकी? तो जयपुरी आती है, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत जयपुरी आती है, मेवाती आती है, मालवी आती है। क्या आती है? जयपुरी आती है, मेवाती आती है, मालवी आती है, यानी कि तीन भाषा इसके अंतर्गत भी तीन बोली आती है राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत। वहीं आपसे बात करी जाए अगर जो है पहाड़ी हिंदी की, तो पहाड़ी हिंदी में एक प्रकार से देख लेंगे तो दो बोलियाँ पहाड़ी हिंदी की हैं आपसे।
दो बोलियां पहाड़ी हिंदी में बोली जाती है। पहली है आपकी कौन सी है, मध्य पहाड़ी, और मध्य पहाड़ी में दो होते हैं अंदर, कुमायूनी और गढ़वाली। कुमायूनी और गढ़वाली जो है या मध्य पहाड़ी में बोली जाने वाली जो है बोलियां हैं। और पूर्वी पहाड़ी के अंतर्गत नेपाली भाषा बोली जाती है, पूर्वी पहाड़ी के अंतर्गत। ये हिंदी का एक प्रकार से विस्तृत रूप है, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले, ले लीजिएगा, ठीक। तो इसका पीडीएफ आपके सामने मैं जल्दी उपलब्ध करवा दूंगा। तो हिंदी की बोलियों को लेकर के यह लेक्चर था आपके सामने। आपसे ऑब्जेक्टिव वालों प्रश्न इस प्रकार से ऑब्जेक्टिव में बना करके पूछ लेगा, चार ऑप्शन दे देंगे और लिखित वालों आपसे प्रश्न पूछेगा। आपसे ऐसे प्रश्न पूछ सकता है कि जो है पहाड़ी हिंदी की बोलियों का सामान्य परिचय देते हुए उनकी जो है व्याकरणिक विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। इस प्रकार से आपसे और तमाम सारे की मगही कौन सी, मगही का सामान्य परिचय दीजिए, भोजपुरी का सामान्य परिचय दीजिए, हिंदी बिहारी हिंदी की बोलियों का सामान्य परिचय दीजिए, ऐसे आपसे प्रश्न पूछेगा तो आप कर लीजिएगा बड़ी आसानी से। आप जो है अपने जो है पुस्तक वगैरह में देख लीजिएगा, इसको पढ़ लीजिएगा। हमने आपको थोड़ा एक चार्ट के माध्यम से बना दिया ताकि आपको सारे के सारे मुद्दे समझ में आ जाएँ कि कौन किसके अंतर्गत आती है, ठीक। तो ये बातें समझ में आ गई। अगर वीडियो आपके सामने पसंद आया हो तो मतलब वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर कर दीजिए सभी ग्रुप्स वगैरह में सभी लोगों के पास, ताकि सारे लोगों को यह जानकारी प्राप्त हो सके। मिलेंगे मेरे प्यारे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए। Thanks for watching this video.